Hello everyone, welcome to Do4Exam. So आज हम बात करने वाले हैं GI tag के बारे में। GI tag के बारे में क्यों? क्योंकि इस समय चर्चा में भी है बहुत ज़्यादा, कई सारे उत्पादों को GI tag दिया गया है भारत में, एंड I am sure कि एग्ज़ाम में इससे क्वेश्चन तो आने आने ही वाला है, इसलिए इसके बारे में चर्चा करेंगे आज कि GI tag क्या होता है। कई सारे क्वेश्चंस आते हैं कि क्या होता है, क्यों दिया जाता है, कैसे मिलता है और मिलने के बाद उस उत्पाद को इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी क्यों मिल जाती है। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले ये इतना न्यूज़ में क्यों है? डाक विभाग और बिहार सरकार दोनों ने हाथ मिलाया हुआ है इस बात के लिए कि वो घर घर यानी कि हर घर में GI tag प्राप्त जो उत्पाद है उसको वो पहुंचाएंगे। अब मैं बता दूं, बिहार में जो दो ऐसी चीज़ें हैं जो फ्रूट्स हैं एक्चुअली, उनको GI tag मिला हुआ है। पहला तो है शाही लीची, जो कि मुजफ्फरनगर की है, प्रसिद्ध है वहाँ की, मुजफ्फरनगर बिहार में ही है। दूसरा है भागलपुर का जारदुलाम, भागलपुर भी बिहार में है। तो इन दो चीज़ों को GI tag मिला हुआ है, इसलिए डाक विभाग और बिहार सरकार दोनों ने मिल के ये सोचा है कि वो शाही लीची और जारदुलाम की आपूर्ति घर घर करेंगे। ठीक है, तो इसलिए ये बेसिकली थोड़ा सा न्यूज़ में भी है और एग्ज़ाम में आने के चांसेस भी हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले कि GI tag होता क्या है, है क्या, क्यों दिया जाता है। तो मैं बता दूं, GI tag किसी भी वस्तु को एक प्रसिद्धि देने के लिए एक संकेत दिया जाता है, उसकी गुणवत्ता को जो है बढ़ाने के लिए, उसको एक पहचान के आधार पर दिया जाता है। ठीक है, और GI tag जो उत्पाद है उसकी गुणवत्ता और उसकी विशेषता को भी बताता है। GI tag के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो है वो ये कि जो उत्पाद है उसका उत्पादन या उसकी प्रोसेसिंग उसी क्षेत्र में होनी चाहिए जहाँ के लिए GI tag लिया जा रहा है। ठीक है, भारत में GI tag बेसिकली किसी कृषि क्षेत्र में कोई उत्पादन है या फसल है कोई, या प्राकृतिक रूप से कोई निर्मित उत्पाद है, उनको प्रदान किए जाते हैं, उनको दिए जाते हैं। कई बार क्या होता है कि GI tag एक से ज़्यादा राज्यों को भी दिए जाते हैं या एक से ज़्यादा राज्यों में जो उत्पादन होने वाली फसलों को भी दिए जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे बासमती चावल है, तो बासमती चावल पंजाब में भी होता है, हरियाणा में भी होता है, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, तो इन सब जगहों के लिए बासमती चावल को GI tag मिला हुआ है। भारत में सबसे पहले दार्जिलिंग चाय को 2004 में GI tag दिया गया था। अब मैं बात करती हूँ कि GI tag कैसे लिया जाता है। जो व्यक्ति या जो संगठन किसी उत्पाद के लिए GI tag के लिए आवेदन करता है और टैग को भी प्राप्त करता है, वही व्यक्ति या संगठन GI tag का एक ऑथराइज्ड उपयोगकर्ता कहा जाता है। इसके अलावा कोई और क्षेत्र या कोई और व्यक्ति या संगठन इसका उपयोग नहीं कर सकता। हालांकि एक भौगोलिक संकेतक धारक किसी और व्यक्ति को उसी तकनीक से उस उत्पाद को बनाने से रोक नहीं सकता, लेकिन हाँ, नकल करने वाले जो व्यक्ति होते हैं वो GI tag सिंबल का उपयोग नहीं कर सकते। GI tag देने का एक मेन पर्पज़ ये होता है कि GI tag माध्यम से उत्पादन की जो प्रक्रिया है उसमें थोड़ा नयापन आए और इस बात की सुरक्षा भी प्रदान की जाती है कि।
उनके उत्पाद की नकल कोई और व्यक्ति या संस्था नहीं करेगी। जब किसी को भौगोलिक संकेतक मिल जाता है, यानी कि GI tag मिल जाता है, तो उसके क्या-क्या जो है बेनिफिट्स होते हैं। तो सबसे पहले तो GI tag प्राप्त जो उत्पाद है उनकी नकल को रोकता है ये, ताकि जो भौगोलिक संकेतक प्राप्त जो उत्पाद है उनकी कानूनी संरक्षण प्रदान हो सके उनको। और ये टैग अच्छी गुणवत्ता वाले उत्पादों को दिया जाता है ताकि ग्राहकों को जो है वो संतुष्टि मिले कि हाँ ये चीज़ अच्छी है, इसको GI tag मिला हुआ है तो ये इसका ये प्रोडक्ट अच्छा है, इस पर हम विश्वास कर सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि उत्पाद की जो है उत्पादों के लिए अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार के द्वार खुलती है। जिस उत्पाद को GI tag मिल जाता है वो एक उसको एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिल जाती है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि GI tag जो है सिर्फ 10 साल तक ही मान्य होता है, 10 साल के बाद आपको इसको फिर से रिन्यू कराना पड़ता है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहाँ पे कि GI tag किसी विशेष क्षेत्र या किसी राज्य की जो है सार्वजनिक संपत्ति होती है, इसे किसी और को सौंपा नहीं जा सकता या किसी और को जो है दिया नहीं जा सकता या गिरवी नहीं रखा जा सकता। सबसे बड़ी चीज़ है। मान लिया अगर GI tag जिसने लिया है, जो ऑथराइज्ड पर्सन है, उसकी मृत्यु हो जाती है तो उस स्थिति में GI tag उसके उत्तराधिकारी को मिलेगा। ठीक है, ये थी कुछ बातें GI tag के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण। GI tag के लिए चेन्नई में स्थित है GI tag डेटाबेस, वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पे अप्लाई करना पड़ता है। और एक बार GI tag का अधिकार मिल जाता है उसके बाद ये दस वर्षों तक या दस साल तक GI tag मान्य रहता है, ये मैंने आपको अभी बताया। इसके बाद आप इसे रिन्यू करा सकते हैं। GI tag के लाभ भी मैंने अब बता दिए हैं आपको कि क्या-क्या इससे लाभ होते हैं। अगर किसी उत्पाद को GI tag मिल जाता है तो उससे टूरिज्म और निर्यात को भी बढ़ावा मिलता है। अब बात कर लेते हैं कि इंडिया में कुछ महत्वपूर्ण ऐसे उत्पाद हैं जिनको GI tag मिला हुआ है, उनको जान लेते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले महाबलेश्वर की जो स्ट्रॉबेरी है उसको GI tag मिला हुआ है। उसके बाद जयपुर की ब्लू पॉटरी, बनारसी साड़ी, तिरुपति के लड्डू, मध्य प्रदेश के झाबुआ के कड़कनाथ मुर्गा, कर्नाटक की सिरसी सुपारी, नागपुर का संतरा, कश्मीर की पश्मीना शॉल और हिमाचल का काला जीरा, उड़ीसा की कंधमाल हल्दी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिनको GI tag मिला हुआ है, इन्हें ध्यान रखिएगा। और भी कई सारी चीज़ें हैं तो आप पढ़ लीजिए, उनके बारे में देख लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम में ज़रूर से ज़रूर कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आ जाएगा कि किस चीज़ को GI tag मिला हुआ है या ये कहाँ से बिलोंग करती है। ये सारी चीज़ों को देख लीजिएगा। सो दिस इज़ इट. अगर मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो please like and share the video and subscribe the channel. Thank you so much for watching.